नमस्कार कल हमने परस्नेलेटी की आपको वो शकल दिखा दी जो आपके सामने आने वाली है और अगर उसके बारे में एलर्ट ना हुए तो बहुत मुश्किल हो सकती है कल मैंने बोला कि कमिंग डेज आने वाला युग परस्नेलिटी का युग होगा दे वर्ड इस बींग टेकन ओवर बाई परस्नेलिटी नोट कर लेजिए इसको और थंटिकली नोट करिए इसको नहीं तो अगर हम प्रिपेर ना हुए उसके लिए तो हमें बहुत ही रिग्रेट होगा और जब मैं कह रहा हूँ कि दा कमिंग वर्ड इस गोइंग टो बी टेकन ओवर बाई परस्नेलिटी आने वाला युग परस्नेलिटी का युग होगा तो इसी के बेसिस पे मैंने अमेरिका से जाके गाजियाबाद के शालिमार गार्डन में I have started a one week personality show personality course of one week ये मैंने वाँ जाके start किया अमेरिका से and that too at a very discounted zero price, very low price, rupees 3000 per week पूरे total training का हमारा जो फीस है या charges है वो 3000 है उसको certify भी किया जाएगा तो जब हम कह रहे हैं authentically the coming days will be taken over by personality अब हमने कल बात की कि ये जो personality है इसके बहुत सारे आयाम हैं बहुत सारे dimensions हैं और ये जो fabric है personality की it is woven by many threads इसको बताने के लिए कि ये जो fabric है personality की it is woven by many threads वो threads पता नहीं कहां कहां से आ रहे हैं और कैसे उनको control किया जाए ये बहुत बड़ा subject है और हमने इसको पकड़ा हमने knowledge से पकड़ा जो सब से एहम चीज़ है because the knowledge is a topmost priority and then practical knowledge the knowledge you are using or I am using that's the practical knowledge उसकी तो authenticity कोई नाप ही नहीं सकता उसकी इतनी एहम जरूरत है practical knowledge की उसके बाद हमने courage की बात की जो इसके सामने पेश हो जाता है आके practical knowledge के बाद तो हमने कल ये सारी बात कर ले की युग आने वाला है personality का आने वाला भी मत समझी it's in front of you already so we will have to be prepared और ये जो हमारा that is one week personality course is a wonder course nobody can ever design such a big subject in one week but we did it with our dedication meditation and many calculations की क्या-क्या उसमें embedded कर देंगे हम तो कल मैंने कहा की personality का यूग आ गया और coming word will be taken over by personality लेकिन आज मैं आपके सामने उसके example लेके आया हूँ की क्या shape होगी अगर एक आदमी प्रिपक है personality को जानता है personality की roots को seeds को जानता है की कहां से शिरू होती है क्या होती है what is a personality what is the definition of the personality what is a scientific personality और कहां होती है कैसे वो step by step चलती है knowledge, courage then discipline then the balances then the contain करना उसको पकड़ लेना ये सारी बातें जब आगे आगे आती हैं तो ये क्या shape लेती है मैं आपको दो तीन example दूँगा वो example कैसे होंगे कि एक प्रिपक है personality में mature आदमी है उसने ये courses किये हुए है या उसको एक vision मिल चुकी है कि वो personality होती क्या है अब now this personality is walking with him और उसके side side success चलती हुई जा रही है अब देखिए मैं आपको एक example देता हूँ सबसे पहले कि एक candidate एक hotel के corporate के interview के लिए जाता है और उसका जो interviewer है वो उसको पूछता है कि आपने ये जो course है ये आपने ये जो interview है या ये job है आपने क्यों पसंद की तो ये जो ये जो मैं position पहली first ले रहा हूँ ये ले रहा हूँ कि जो जो candidate पूरा mature नहीं है प्रिपक नहीं personality में तो वो अब जवाब दे रहा है उसके बाल मैं second stage पर बताऊँगा कि जो mature है जिसने पूरी chain उसकी knowledge की courage की कर रखी है जान रखी है और उसमें embedded है वो क्या करता है अभी ये एक immature है जो regular इनसान है वो interview के लिए गया है उसको पूचा जाता है कि आप ये हमारा hotel क्यूं जोइन कर रहे हैं उसने कहा उसने जवाब दिया candidate ने कि देखिए sir I need a job I wanted a career तो किसी ने मुझे बताया कि you have vacancy तो मैं यहाँ आया मैंने कहा कि hotel तो बहुत अच्छा है शैद मेरा career बन जाएगा यहाँ पे और sir मैं बहुत मेहनत करूँगा और बहुत मेहनत से काम करूँगा मुझे career मुझे job दे दीजिए तो यह इस तरह की उसने एक regular बात की इसमें हमें कहीं पे कोई knowledge maturity या एक chain of command या एक embeddedness जो threads कितने थे वो नहीं नजर आए अब दूसरा candidate जो एक प्रिपक था जिसको knowledge का personality का पता था वो जाता है उसको पूछा जाता है कि आपने इस job को opt क्यों किया आप यहां क्या सोचके आए हैं इस hotel की job के लिए corporate job है तो उसने कहा कि मुझे पता लगा है कि यह hotel की बहुत ही अच्छी standing है यह जो customer आता है उसको उसकी money से भी ज़्यादा value देता है adventure दिखाता है उसको grace देता है उसको उसको एक ऐसा रास्ता देता है कि वो उसको लगे कि मैं पता नहीं कहां आ गया तो मुझे यह बाते जब मुझे पता लगी यह knowledge जब मुझे मिली तो मेरे में courage आया कि मैं इसमें join करूँ और इस team के साथ चलूँ ताकि यह भी grow करें और मैं भी grow करूँ तो यह दो differences थे एक तो बात कर रहा है regular कि मुझे carrier मुझे job चाहिए थी मुझे पता लगा मैं आ गया लेकिन इस इंसान ने उनको दिखा दिया इस पर्सन has shown them that he has a chain of command he has a knowledge he has a courage he has a discipline he knows what is what and that's what the same he will talk to the coming guests and people so this is the difference nobody can show you this difference in front of you that this is a person without the backing of personality and this is a person with the backing of personality. I have shown you. It is a wonder example. So, now I come to the second case. There is a corporate setup. And in a corporate setup, a person who is not that mature in personality is taking, is talking to some client who is interested in a project. No, this person who is not that mature in personality, he tell to the client, Oh, you can have project with us. We will help you like anything. We will serve you. We will walk with you. And you can be comfortable. You are not going to get any complaints and all that and this and that. Now, this is the person who is not that mature in personality. Now, the second comes. Who knows what personality is? What the backing of knowledge and courage and all that is? Now, he talks to that client. He started with, Sir, we have a backing of principles. We talk about principles. Our platform is principles. We never compromise with principles. And all our clients are here, attached to us since years together. They don't go anywhere. Our clients aren't going anywhere. Our clients aren't going anywhere. Our platform is principles. Our platform is principles. We never can do this. So, this is two different things. We have been saying this. This is the thing. Our platform, and we have to do this, So, we can do this, We have to do this. We don't actually do it We have to do this. regular language बोल कर रहे गया, so this was the difference, I am telling you what we will be making, we will be making a mature personality, a top most atomic dynamic personality, who knows what is what, and what to talk, where to talk, and what platform I am giving to the other person in front of me, so ये दो difference हो गए, अब मैं तीसरे instance पे आता हूँ, कि एक इनसान forces के सामने जाता है, एक आर्मी में entry के लिए जाता है, वहाँ उसका interview हो रहा है, उसको वो interview पुछता है, कि हाँ, आपको कौन सी चीज ने encourage किया, कि आप आर्मी जॉइन करो, तो ये person प्रिपक नहीं है, he is not that mature in personality, अब वो कहता है, sir, मेरे my friends and all those people used to talk about army, तो मैंने सोचा कि ये तो career अच्छा है, इसमें अच्छा हो सकता है, मेरे दादा भी कभी forces में काम करते थे, तो मुझे उसका भी थोड़ा इलम था, तो मैंने कहा कि मैं इसी में life काट लूँगा, मुझे अच्छा लगता है, इसमें exercise भी होती है, dress भी बहुत अच्छी होती है, ये वो, so this person was not that mature in personality, he was not aware about the definition and the strength of personality, so he talked like this, now the second person comes in front of us, who knows what is personality, who knows what's the basic of personality, how the chain of commanded personality runs, now he talks to that interviewer, sir, ये जो मैंने जीवन अपना आज तक mature किया, बनाया, इसको मैंने personality दी, मैंने सिहत दी, अपनी personality को प्रिपक किया, मैं चाहता हूँ कि ये maximum use हो, इस दुनिया के लिए मेरा और मेरे देश के लिए सबसे ज़्यादा, तो मैंने सोचा कि मैंने जीवन तो चलाना है, I have to go to some carrier, why not this, where I can utilize my services, my life, my personality, everything for the nation, so that here I will be getting personality, adventure and all that in favor of nation, in favor of my people, in favor of my blood. So, you can distinguish between that stage and this stage, वो क्या कहके चला गया और ये क्या कहके चला गया, कहने में तो कह गया, but the personality, the backing of personality, that knowledge which was already embedded in this second person, created miracles. So, I have given you three stages, it's very difficult to compare, but I did it. So, try to have our one week course, anywhere you are, whatever you do, whatever your age is, whatever you are doing or not doing, if you take this course, you will be an exceptional excellence for any place. You are for hotels, you are for army, you are for banks, you are for any other security forces, you are here for anything in this life. You are for the airlines and all that. You will be exceptional. The person who will come in front of you will go enlightened, will go satisfied and want to stay with you forever. So, this is the comparison. So, take our course, anywhere you are, Shalimar Garden, Ghazi Abad, only one week course. That is Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday. We will make you exceptional candidate by Friday. And the charges only, group is 3000, total charges. And we will certify you also. And you will stay, you can stay attached with us for any negotiations, for any advice, for anything. We will be a family-like thing. So, try to encourage people, tell people to come here, join us. And our phone number is 9, contact number is 9205-667-244. Again, 9205-667-244. This is the number of Ghazi Abad. Our director, Tanya, will talk to you and she can give you all the directions to join it and get yourself empowered and be ready for the coming age, coming word of personality. It's already there, but it will be in a more severe shape in the coming days. Okay, Namaskar.